मैं रिन स्वागत करते हूं आपके अपने YouTube Channel To the Point में दोस्तों आज मैं इसमें लेकर आए हूं यानि विए फर्स्ट समेष्टर होम साइन्स का सिलेबस जो कि मारे बच्चों का बहुत ही ज़ादा दिमांड था कि first year का first semester का आप लोग के सामने syllabus लेके आएं तो इसमें देखिए ये आपका सन 2020 का जो syllabus है यानि कि राश्तिय राश्तिय सिच्छा नीत के अंसार ठीक है ये राश्तिय सिच्छा नीत जो है सन 2020 का syllabus है जो कि अब change हो गया है काफी changing आई है पहले तो भी ये first year का जो हुआ करता था home management होता था तो बिलकोल अलग होता था लेकिन अभी आपका syllabus जो है आप लोग जो फर्स्ट यर यानि कि अलेबद और 12 में पढ़के आये लगबख सभी chapters वैसे मिलते चुलते आपकी syllabus है आपका ये तीन खंडों में विभाजित है यानि कि आपका जो है ये तीन खंडों म थ्री सेक्षन है तो इसको थ्री सेक्षन में आपको पढ़ना है ये सन 2020 का जो नई सिच्छनीत है उसके उनसार आपका syllabus है जैसा कि आप लोग को पता है मेरे फरस्टेर बच्चों को कि अब जो है आपका समिश्टर वाई जी ये पेपर होना है तो अभी आप लोगों के लि एक अच्छी news है कि क्या कहते हैं मैं आपको जितने भी इसमें आपके जो भी syllabus में जो भी topic है नो कोई कोई हर तौपिक को मैं हर दिन इसको एक तो टेलिग्राम हमारा एक चैनल है आप उस पे रिना मैं होम साइंस की नाम से हमारा चैनल बना हुआ है आप सर्च करेंगे बिल्कुल टूडपॉइंट का एक जैसे आपका यूटूब पर दिखता है से वहां पर बना हुआ है आप उसको जॉइन कर लिजिए आपको वहां प आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बाकी जो बच्चे अपने फ्रेंडों के साथ अगर इसको सेयर करेंगे तो उनको भी इसका बेनिफिट मिलेगा तो अपने फ्रेंडों के साथ इसको सेयर करिए उनको भी हमारे चैनल का बताईए कि इस पे आपको होम साइंस करती हूं बेका ठीक है तो भी यह हो नाइंथ , हो तेन्थ में सभी क्लासिस के यहां पर मैं आपका कबर कराती हूं तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर लीजीड pag कमेंट करके भी हमें जरूर बताइए कि हमारा चैनल आपके लिए कितना helpful रहा है तिक चलिए आज हम देखते हैं अपना जो ये है राश्तिय सिच्छानी जो है सन 2020 उसके अनुसार आपका सिलेबस किया है थोड़ा से तबेत नहीं ठीक है जुखाम है तो इस वज़ा से कैसे अमें आपका क्या है कि प्रभरांगत गरेविज्यान ने secured दीक है कहने का मतलब यह है कि गरेविज्यान का आपको सबसे पहले यहां पर रिप्गेश कमें? कहां से इस्की शुरुवाद हुई? क्या उसकी प्रास सा रही है, क्या उसकी आलोचना रही है। इंस सारे term को आपको यहाँ पे गवर करनी है। उसके बाद फिर आपका आता है कोशिको ऊजब का मि होती है तुटक यह सारी चीज को आपको यहां पे कबर करना होगा जोकि मैं हर एक टॉफिक को कबर कराने कराने वाली हूं तो इसके लिए बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे आपको बहुत ही ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है तीक उसके बाद नेश्च आपका आता है पाचनतंत्र से पाचनतंत्र में भी आपको इसके सारे जितने भी ऑर्गन्स होते हैं वह सारे शॉस लेने में यानि कि नाक से शुरू करके आपके फेपरे तक जितने भी ऑर्गन्स आपके सौशन किरिया में आपके क्या करते हैं उन सारे ऑर्गन्स को यहां पर हम लोग पिस्तार से देखेंगे ठीक है उसके बाद है आपका रग्त्परी संचरंतंत्र यह भी आपका क जिसमें कि आपके फाइब चेप्टर दिये गए हैं जो कि आपको कवर करना है और जो मेरे पुराने बच्चे लोगों तो यह पता ही होगा यह सारे आपके वैसे भी सभी बच्चों ने पढ़ा है फश्टियर और तोयल्थ में यह सारे चेप्टर थे तो वैसे भी बहुत ही आपका सिलेबस है यह जो भी है सन 2020 सिच्चनीत के उनसा बहुत अच्छा सिलेबस आया हुआ है पहले तो होम मनेजमेंट आता था जो कि बिलकुल अलग हो जाता था ठीक है अब खंड बा देखते हैं खंड बा में हम लोग को क्या कवर करना है खंड बा में हमें क्या पढ़ पोसर एवं उसके प्रकार पोसर किसे कहते हैं उसके डिफिनीशन और अर्थ या मीनिंग को जानेंगे उसके बाद उसके टाइफ कितने प्रकार के पोसर होते हैं यानि को पोसर शू पोसर ठीक है और सकता से अधिक पोसर तो यह सारे इसके प्रकार होते हैं जो कि हम इस ठीक हम प्रोटीन में भी देखेंगे इसके सुरोत क्या होते हैं प्रोटीन किनकिन सुरोतों से प्राप्त होता है ठीक है इसके सुरोत को देखेंगे सुरोत क्या है इसकी कमी से कौन से रोग होते हैं अधिकता से कौन से रोग होते हैं ठीक और इसकी प्राप्ती किससे होती है तो ये सारे चीज हम लोग इसमें कबर करेंगे, जैसे कि आपको पता है, प्रोटीन से होना ने, लोग रो कौन कौन से, आश्टो मैलेशिया हो गया, मरामास हो गया, तो ये सारे हम लोग इसमें कबर करेंगे, ठीक, आगे इसमें देखते हैं, आगे जो आपका है, ये इसमें हैं आपका carbohydrate बिल्कुल इसमें भी हम लोग वही पढ़ेंगे कि protein carbohydrate का अर्थ क्या है परिवासा ठीक है किसे कहते हैं किन स्रोज से प्राप्त होता है अधिकता से क्या होती कमी से क्या होती तो यह सारी चीजें हम लोग किसमें कबर करने वाले हैं उसके बाद फिर आपका आता है वाशा तिक बाश्हा में बिल्कुल हम लोग को वही चीजे पढ़ ना है कारबोहाड़ेट जैसे हम लोग को पढ़ना है कि क्या क्या चीजें इसमें आती है क्या नहीं आति यह सारे चीजे में लोग इसमें कबर करेंगे बिल्कुल विटामिन अब विटामिन्स में भी विटामिन्स किते परकार के होते हैं विटामिन्स आप लोग को पता है दो परकार के होते हैं जल में घुलंसीर, वसा में घुलंसीर, कौन-कौन से वसा में घुलंसीर है, कौन-कौन से जल में घुलंसीर है, किन-क खनिशलोडों के ओसकता हमारे शरीर में होती है, मुख्यतेया, ठीक है, उसकी क्या प्रभाव परते हैं हमारे शरीर में, किस खनिश की क्या कार है हमारे शरीर में, तो ये सारी चीज हम लोग किसमे कबर करने वाले हैं, हम लोग कबर करेंगे, खनिशलोडों, उसके बाद आप पोसक तत्तं कौन कौन से होते हैं त Twinworth आपके 6 होते हैं तो खूम ray होते हैं। चे वह कौन से हैं अपके प्रोटिन हो गया है कारभो हाइड़ेट वासार्ब घ्रैमीस खरिपर और यह सारे आपके क्या है ऑफार के पोसक्तत्त्म जो कि आपको खंड सामें कबर करना है ठीक है उसके बाद है देखिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक आपका जो है भोजन पकाने की बिधियां किन-किन बिधियों से भोजन को पकाते हैं यह सारे चीज़ें आपे हम लोग को पढ़ना है ठीक है आगे हम लोग देखते हैं कि इसमें तो काफी पढ़ना है आप लोगों को क्या बात है काफी है कोई नहीं लेकिन बहुत इंट्रेस्टिंग है आपका यह जो भी सिलेवस आप लोग काया है बहुत ही अच्छा है मैं पूरा ही कबर कराने वाली हूं ठीक है उसके बाद अंकुरी करन किसे कहते हैं ठीक क्या होता है इसको जानेंगे उसके बाद भोजन की देडा है और संपन देडा यह जनाemie उसके बाद भोजन सदूसर किसी कहते है सदूसर यारै दूसई थोणा भोजन का दूसीत होना क्या होता है दिक भोजन का संरचर एंक वंप संग्रा ठीक है अब ये इतनी पॉइंट हम लोग अभी किसमें जान रहे हैं ये ख्ण भामें खी किसमें है! बामे ठीक आगे दिखते हैं अभी इसमें और भी है इसमें आपका ये अगला जो टुपिक है आपका भोच पदातों में मिलावट ये तो बहुत ही जदा इंपॉर्टेंड आपका जो है बहुत ही जदा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा question competition level का हो ये कोई भी paper हो तो उसमें ये दो chapter आपके जरूर पूछे जाते हैं ये खाद अधिनियों मानक का मतलब क्या है कि मानक किसको जैसे ISI का mark किस में दिया जाता है तो आप लोग को पता बारतर में दिया जाता है ये खाद किसके लिए दिया जाता है तो ये सारे चीज़े इसमें आपको cover करना है ये भी बहुत ही interesting chapter आपके हैं बहुत ही अच्छा है दिखिए अब खंड सा आ गया ये खंड सा में आपका 31 कुल मिला के मैंने बताया था chapter है तो खंड खंड में इसमें आपको क्या पढ़ना ह है जैसा कि आप लोगोंने paper का नाम ही पढ़ा क्या पढ़ा था कि मानो विकास ठीक क्या था मोल पोसक के मोलतत्र पढ़ना है आपका paper का नाम क्या था पोसक के मोलतत्र इवं मानो विकास तो यहां पे खंड सा में आपको विकास पढ़ना है ठीक है विकास की विकास का एक प उसके सिधान्त, यानि अभी वृद्धी क्या हुआ, वृद्धी का मतलब क्या हुआ, जो हमें दिखाई रहेता है, यानि कि हम बढ़ रहे हैं, मोटे हो रहें, पतले हो रहें, तो हमारा वृद्धी होता है, विकास क्या होता है, यानि कि हमारे सारीरिक, यानि कि आंत्रिक ज वन सानुकरम एवं वातावरन ये आपको करना है उसके बाद आपका चैप्टर जो है 27 ये आपका है गर्भाधान एवं गर्भा अवस्ता ठीक है ये इतने हम लोग किसमें कबर करने वाले हैं तो सामें कबर करने वाले हैं ठीक है इसी में गर्भाधान के बाद देखिए यहा आकारिक तता चमता यानि कि उसकी सारीरिक और आकारिक यानि आकार से उसकी जो बिरिद्धी होगी वो और उसकी चमता हैं यह जानना है यह यह शेशो आवस्ता है शेशो आवस्ता पर पढ़ना है हम लोग को उसके बाद पार आरंभिक बाले आवस्ता है यहां तक हमको यह करते थे बहुत ही बोरी होता था लेकिन यह बहुत ही इंट्रेश्टिंग पेपर है आपका जो भी आपके यह राष्टी सिच्छा नीच संदोजा बीस के अंसार आया है बहुत अच्छा सी लेवस हैं तो इसके लिए सिप आपको क्या करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर आने वाली हूँ तो इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए कमेंट करके जरूर बताइए कैसा रहा और लाइक करिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं नए टॉपिक क्या इसी में से किसी एक टॉपिक के साथ ठीक है मैं एक किसी यानि कि जो भी वीडियो लाओ हो जाएं ठीक है लिखने में बिल्कुल कैसे लिखाना है कैसे एंसा देना है मैं हर एक चीज को आपको बताऊंगी बस चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को किलिक करना बिल्कुल न भूले और हाँ अगर आप नोट्स पी चाहते हैं तो टेलिग्राम पे मेरा एक च पॉइंट का बिल्कुल वैसे लोगो आपको वहाँ पे भी तेलिग्राम पे मिल जाएगा उसको जॉइन कर लीजे आपको वहाँ पे नोट्स भी मिलता रहेगा तीक है अगली वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए बाबाए